Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सर्दियों के लिए बहुत ही ख़ास रेसिपी, जो है हमारी Besan Ki Panjiri, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। Besan Ki Panjiri बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी बेसन ले ली है और साथ ही यहाँ पे मैंने एक कटोरी बेसन के हिसाब से यहाँ पे मैंने एक कटोरी देसी घी ली है और साथ ही यहाँ पे मैंने आधी कटोरी पीसी हुई चीनी ले ली है और साथ ही यहाँ पे मैंने कटे हुए बादाम और काजू लिए हैं और साथ ही यहाँ पे मैंने कद्दूकस किया हुआ नारियल ले लिया है और साथ ही यहाँ पे मैंने गोंद लिया जिसको मैंने पीसकर इस तरह से पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए अब हम पंजीरी बनाना शुरू करेंगे। तो पंजीरी बनाने के लिए कढ़ाई में हम घी डाल देंगे। सारा घी हम एक साथ नहीं डालेंगे, तो इसमें से मैं थोड़ा सा घी बचा कर रख लूँगी। अगर ज़रूरत पड़ी तो इसमें हम घी और डालेंगे और घी को हम हल्का सा मेल्ट करेंगे। तो घी हमारा मेल्ट हो चुका है। चलिए इसमें अब हम बेसन डाल देंगे। तो चलिए इसको अब हम घी में अच्छी तरह से मिला देंगे और गैस का फ्लेम हम यहाँ पे मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम बेसन को भून लेंगे। और बेसन को हम तब तक भूनेंगे जब तक इसका जो कलर है वो चेंज ना हो जाए। और जब भी हम बेसन भूनेंगे गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे ही हम बेसन को भूनेंगे, क्योंकि अगर हम हाई फ्लेम पे बेसन को भूनेंगे तो बेसन जो है वो जल जाएगा, जिसके साथ इसका जो टेस्ट है वो बिल्कुल भी बढ़िया नहीं आएगा। और जैसे जैसे ये देखिए ये भूनता जा रहा है, ये घी भी छोड़ता जा रहा है और अब इसका जो कलर है वो भी धीरे धीरे से चेंज होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल मीडियम पर रखा हुआ है। तो लगातार इसको हम इस तरह से चलाते रहेंगे। और ये देखिए जैसे जैसे बेसन हमारा भुनता जा रहा है इसका जो कलर है वो चेंज होता जा रहा है और ये देखिए ये घी भी छोड़ता जा रहा है। तो इसी तरह से चलाते हुए बेसन को हम थोड़ी देर और भून लेंगे। तो ये देखिए बेसन हमारा अच्छी तरह से भुन चुका है। तो चलिए इसमें अब हम गोंद डाल देंगे, जिसको हम चीड़ भी बोलते हैं, और मिला लेंगे अच्छी तरह से। ये देखिए गोंद डालते ही इसमें बबल्स बनने शुरू हो चुके हैं, क्योंकि जो हमने गोंद इसमें डाली है वो इसमें फूल जाएगी। और चलिए इसमें अब हम पिसी हुई चीनी डाल देंगे और चीनी डालकर इसको हम अच्छी तरह से चला लेंगे। और ये देखिए जैसे जैसे इसको हम चलाते जा रहे हैं बेसन जो है वो ड्राई भी होता जा रहा है। तो चलिए इसमें अब हम कद्दूकस किया हुआ नारियल डाल देंगे और साथ ही इसमें हम कटे हुए बादाम और काजू डाल देंगे आप इसमें अगर किशमिश वगैरह डालना चाहते हैं, आप इसमें डाल सकते हैं। तो Besan Ki Panjiri हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। इस पंजीरी को आप सर्दियों के मौसम में चाय के साथ, दूध के साथ खाएं। ये हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये हमें सर्दी और ज़ुकाम से बचाती है। तो दोस्तों, होप करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगले वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि मेरी आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।